नमस्कार दोस्तों, मैं आपके लिए एक बार फिर से सोना बनाने का प्राचीन प्रयोग लेकर के आया हूं, जिसके माध्यम से कोई भी मनुष्य जितना चाहे आवश्यकता अनुसार सोना बना सकता है। जी हाँ दोस्तों, यह जो प्रयोग है बहुत ही अद्भुत है और बहुत ही अलग है। इसके माध्यम से कोई भी मनुष्य एक किलो, दो किलो, तीन किलो, पाँच किलो आराम से सोना बना सकता है। लेकिन दोस्तों, इस प्रयोग को सीखना कैसे है, करना कैसे है, सब बताऊंगा इस विधि में। तो कृपा करके इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा जो मैं समझाना चाहता हूं। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं सोना बनाने का प्राचीन प्रयोग। लेकिन दोस्तों इससे पहले ऐसे कई दर्शक हैं जिनको जवाब देना जरूरी है, जो कहते हैं कि इन औषधियों से सोना नहीं बनता है। तो दोस्तों ऐसा है भाई कि जो मैं आपको प्रयोग बता रहा हूं, स्वर्ण तंत्रम नामक पुस्तक से बता रहा हूं, जिसमें सोना बनाने के अनेकों प्रयोग बताए गए हैं। दोस्तों यह प्रयोग झूठे नहीं है, क्योंकि दोस्तों प्राचीन काल में इनसे सोना बनाया जाता था और आज भी संभव है। लेकिन दोस्तों ये चीजें आपके ऊपर है कि आप कितना ध्यान से, कितना बारीकी से इसको समझ करके कामयाब हो पाते हैं। मैं आपको बार-बार कहता हूं कि मन में, जी हाँ दोस्तों, मन में किसी भी प्रकार का पाप मत रखिएगा और गलत मनसा से यह क्रिया मत करिएगा। जी हाँ दोस्तों, एकदम शांत स्वभाव से और बढ़िया तरीके से सोना बनाने का यह प्रयोग आजमाइएगा, आप सफल जरूर होंगे। लेकिन दोस्तों यह सारी बातें आपके ऊपर लागू होती हैं कि दोस्तों आप इस शोध कार्य में कितना दोस्तों सफल होते हैं। अगर आप सफल हो जाते हैं तो दोस्तों आप निश्चित ही जितना चाहे उतना सोना बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों बहुत सारे ऐसे लोग हैं फिर भी सवाल उठाएंगे, क्योंकि कितना भी समझा लो समझ में बिल्कुल नहीं आता है, और जो समझने वाला होता है उसको एक बार समझा दिया जाए तो समझ जाता है। लेकिन दोस्तों मैं आपको यहाँ पर एक चीज बताना चाहता हूँ कि सोना सचमुच इन औषधियों के द्वारा बनाया जा सकता है, बहुत ही आसानी से, बहुत ही आराम से। दोस्तों मेरा मकसद है आपको प्राचीन ज्ञान के बारे में जानकारी देना, उससे जागरूक करना, आपको सही चीज को समझाना। बाकी आपके ऊपर है, उस चीज को समझो चाहे ना समझो। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं सोना बनाने का प्राचीन प्रयोग। दोस्तों यह जो प्रयोग है औषधीय पेड़ के उद्देश्य से होता है। कहने का अर्थ है दोस्तों, जो मैं आपको यह प्रयोग बताने जा रहा हूं, इस प्रयोग में औषधीय पेड़ का प्रयोग होता है।
और इस औषधीय पेड़ का नाम है बेल। दोस्तों, आपने बेल का पेड़ जरूर सुना होगा। बेल का पेड़ दोस्तों आपको हर जगह और पूरे भारत में कहीं पर भी मिल जाएगा, जहां पर दोस्तों हरियाली छाई होगी। साथ ही साथ दोस्तों बेल पत्र दोस्तों भगवान शंकर जी को अर्पित किया जाता है। जब सावन का महीना आता है दोस्तों तो बेल पत्र की जो डिमांड होती है, जो मांग होती है, बढ़ जाती है। और दोस्तों बेल पत्र से भगवान शिव शंकर जी को प्रसन्न किया जाता है ताकि हमको आशीर्वाद प्राप्त हो सके। तो दोस्तों यह पेड़ आध्यात्मिक रूप से, आयुर्वेदिक रूप से और धार्मिक रूप से भी बहुत ज्यादा महत्व है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं कि इसके माध्यम से आपको अपार सोना कैसे बनाना है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बेल के नए कोमल पत्ते लेने हैं। जी हाँ दोस्तों, आवश्यकता अनुसार ले लें। बेल के नए कोमल पत्ते लेने हैं आवश्यकता अनुसार, लगभग 100 ग्राम की मात्रा में। ठीक है दोस्तों, इसको कूट पीस करके इसका 100 ग्राम रस निकाल लें। आवश्यकता अनुसार आपको बेल के कोमल पत्ते लेने हैं और दोस्तों इसको कूट पीस करके इसका 100 ग्राम रस निकाल लें और इसको निकालकर बोतल या किसी दूसरे पात्र में रखकर उसमें आमलसार गंधक मिलाकर 15 दिन तक यथावत रखने से आमलसार गंधक कोमल हो जाता है। दोस्तों आमलसार गंधक एक प्रकार का तत्व होता है जो आपको वीडियो में दिख रहा होगा। इसका पताल यंत्र से तेल निकाल लें। जी हाँ दोस्तों, आपको क्या करना है कि आपने जो बेल पत्र लिए थे आवश्यकता अनुसार, जिनका आपने 100 ग्राम रस निकाला था, ठीक है दोस्तों, उसमें आपको जो है आमलसार गंधक को मिला करके आपको 15 दिनों तक यथावत रख देना है। और दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, इस चीज को ध्यान से समझिएगा, 15 दिन तक यथावत रख देना है आमलसार गंधक को, गंधक में मिला करके बेलपत्र के रस को। और दोस्तों फिर आमल सार गंधक जो है दोस्तों कोमल हो जाता है, मुलायम हो जाता है। इसका पताल यंत्र से तेल निकाल लें। दोस्तों अब आप कहोगे कि पताल यंत्र हम कहां से लाएं, तो दोस्तों पताल यंत्र आप घर में भी बना सकते हैं। और पताल यंत्र बनाने के लिए दोस्तों आप YouTube पर सर्च कर सकते हैं कि पताल यंत्र क्या है, पताल यंत्र कैसे बनाएं। तो दोस्तों आपको YouTube में आसानी से पताल यंत्र बनाने के बारे में बता दिया जाएगा। तो दोस्तों आप यहां से पताल यंत्र के बारे में सीख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए आगे बताते हैं। फिर दोस्तों आपको इस तेल को शुद्ध तांबे और शुद्ध रजत यानी दोस्तों चांदी, शुद्ध ताम्रपत्र लेना है और चांदी यानी दोस्तों आपको लेप करके अग्नि में तपाने से दोनों ही सोने में परिवर्तित हो जाते हैं। समझ गए होंगे दोस्तों? अगर नहीं समझे तो एक बार दोबारा से आपको मैं समझा देता हूं। दोस्तों आपको बेल पत्र के रस निकालना है, जो बेल पत्र है उसका आपको 100 ग्राम रस निकालना है और दोस्तों उसमें आपको आमलसार गंधक भी समान मात्रा में मिला करके 15 दिनों के लिए रख देना है। ऐसा करने से आमलसार गंधक दोस्तों कोमल हो जाता है और दोस्तों इसके बाद दो, इसके बाद आपको जो है पताल यंत्र में इस पदार्थ को रख करके इसका तेल निकाल लें। फिर इस तेल को, जी हाँ दोस्तों, फिर इस तेल को शुद्ध तांबे में लगा करके या फिर चांदी में लगा करके अगर आप इसको अग्नि में पकाते हैं तो दोस्तों तांबा हो या चांदी सोने में बदल जाता है। जी हाँ दोस्तों, अब आपको अगला प्रयोग बताते हैं। बेल के नवीन कोमल पत्तों के उज्जवल स्वरस को निकालकर उसमें शुद्ध पारद का मर्दन तब तक करें जब तक पारद की गोली ना बन जाए। कहने का अर्थ है दोस्तों, आपको बेल पेड़ के एकदम कोमल और नई पत्तियों को लेना है आवश्यकता अनुसार और उसका भी आपको रस निकाल लेना है। कितना दोस्तों? आपको 50 ग्राम या 100 ग्राम के आसपास आपको इसका भी रस निकाल लेना है। निकालने के पश्चात आपको दोस्तों शुद्ध पारद चाहिए, जिसको पारा धातु भी कहते हैं। आपको शुद्ध पारद चाहिए दोस्तों, ध्यान रखिएगा, शुद्ध पारद लीजिएगा और दोस्तों अशुद्ध पारद मत लीजिएगा, नहीं तो कोई भी लाभ नहीं होगा। शुद्ध पारद का मर्दन, मर्दन यानी दोस्तों इसको अच्छे से घुटाई करनी है, तब तक करें जब तक पारद की गोली ना बन जाए। और पारद यानी पारा धातु की गोली बनाने के बाद उसको शराब या मूसा में रखकर कोमल अग्नि में यानी दोस्तों एकदम धीमी आंच में पकाने से दोस्तों इस क्रिया से लावा के समान पारद का भस्म बन जाता है। यानी दोस्तों भस्म तैयार हो जाता है पारे धातु का। और ये भस्म तांबे और चांदी को, जी हाँ दोस्तों, तांबे और चांदी को सहस्त्रांश से वेध करता है। अर्थात 100 ग्राम तांबे में 1 ग्राम भस्म डालने पर, जो आपने भस्म बनाई है, मतलब 1000 ग्राम तांबे में 1 ग्राम भस्म डालने पर संपूर्ण तांबा और चांदी सोने में परिवर्तित हो जाता है। यह दोस्तों प्रयोग था जिसको आप आसानी से कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें थोड़ी बहुत हल्की फुल्की दोस्तों बोलचाल की भाषा में थोड़ी कमी आ गई है, तो उसके लिए दोस्तों खेद है। अगर कोई गलती हो तो मुझे क्षमा करें। और दोस्तों मैं आपको कोशिश करूंगा कि आगे चल के ऐसी और वीडियो लेकर के आता रहूं। अगर आप ऐसी वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी दबा लीजिए, क्योंकि दोस्तों हम अपने चैनल के माध्यम से इसी तरह की दिव्य जानकारियां लाते रहते।